वेल्कम गुड मॉर्णिंग ओल अप यू आज का जोपना टोपिक है वो क्या है नारो सिस्टम और नारो सिस्टम में अपने लास्ट लेक्षर में कहां तक डिस्कस कर लिया था मेडूला ओबलोगेटर तक अपने क्या है डिस्कस कर लिया थो वही से अपन क्या है continue करेंगे मेडूला ओबलोगेटर है मेडूला अप्लयगेटर में क्या होता है ? मेडूला अप्लयगेटर extend from the pawns above is continuous with the spinal cord below कहां से कहां तक होता है the medulla obligator extend from the pons above and it continues with the spinal cord below it is about two five centimeter long the length of the two point five centimeter long and it lies just within the cranium above the foramen magnum काहां के दोता है cranium above and foramen magnum bag के पास its anterior and posterior surface are marked by central fissures anterior and posterior surface वो किसके दोरा mark होती है central fissures के दोरा क्या है mark होती है the outer aspect is composed of white matter जो आउटर आस्पेक्ट है वो किसे बनता है white matter से बनता है which pass between the brain and the spinal cord and grey matter lies centrally वहां पर क्या होता है which pass the brain between the brain and the spinal cord किसके बीच में पास होता है संसाल कंटिन्यू कंस्टिट्यूट स्टेशन फोर सेंसे नर्व पासिंग फ्रॉम था स्पैनल कोड तुदा सेरीब्राम कि मेडूला उबलिगेटर में क्या होता है दो मेडूला उबलिगेटर एक्स्टेंट फ्रॉम दपॉंस अबव एंड केंटिनियस विद दाइस इस पैनल कोड के बिलो तक इस अबाउट 25 सेंट्रीमेटर लॉंग लेंद कितनी होती है 255 सेंट्रीमेटर लॉंग होती है इट लाइज जस्ट विदिन दा क्रेनियम अबव दा फोरम मेंगनम कि कि के द्रेद उंटल कोनल थे लॉंग किस चोर्ण जसके दूर्माल आस्प eighth लॉंग किसे वनता वाइट मेंटर सेंट्रीमेटर जो ब्ली एक सब्सक्त सब्सक्राइब है का raising सब्सक्राइब कलता है। हुआ हुआ थाए ताओ थाए थाए अज़ अज़ पाए थाए ताए ठाए अज़ अब तो होजो आपि आपि दो आपि को Aylaко क्रेंटर कानिशिकों अबूप अबूप आपिस एक्तिविटी लाइज इन इट्स डिपर स्ट्डर्चर्टरत विश्ट वाइटल सेंटर है थिए वगण arning और zwezo क्लीट्ट के सब्सक्राइब। कोन से कोन से काड़ेक सेंटर काप्फिंग हो गई। मैं यह सारी के सारी क्या है कि एक जबतले कि इसके अप अपना कौनसे कौनसे हैं कार्डिक सेंटर हो गया है रिस्परेटरी सेंटर हो गया वेजो में रिफलेक्स इंटर हो गया है यह सारे तर सके दर इंख्लोड होते हैं झाल झाल जो सबसे पहला अपना क्या है काडिक सेंटर क्या है काडिक सेंटर जो है वो क्या है अपना हुमन ब्रेन का क्या एक पार्ट है प्रच अ जहां से क्या होता है रेगुलेट यहां से क्या ही साथ ह्यां न्रों और अपनी दोनों के दोनों यहीं से क्या है और इसने टोंगे यह जो है अपना मेडूला उपलुकेटा के अंदर प्रिजेंट होता है नौर्मली जो क्या है हाइट बीट जो है वह विदाउट नर्व कंट्रोल के होती है बट कुछ सिच्वेशन्स ऐसी होती है जिनके अंदर क्या होता है जो अपनी हार्ट रेट है वह कुछ कंडिशन्स ऐसी होती है जिनपे क्या है अपना नर्वो सिस्टम का केंट्रोल होता है जैसे कि कोई पर खांपल कोई भी अपने अपन एक्सरसाइज की है ठीक है कोई अपने बोडी ट्रोम हो गया तो उस कंडिशन के अंदर क्या है जो अपनी हार्ट रेट है वह किस एक बेस्व करेंगे तो घंड नर्व सिस्टम पर अपनी मैंडोल्र में Doch का नेस्ट अपना है रिस्परेंट्र इसेंटर जो रेस्पेरेट्री सेंट्र है उसकी लोकेशन क्या होती है मेडूला अब और जब नब पॉंच से ठीक है ब्रेइन स्ट्रीम के अंदर वहाँ पर क्या है वह सिट्वेट रहता है जो रेस्पेरेट्री सेंट्र है वह क्या है मौस्टली तीन सेंट्र बनाता है तीन ग्रूप के सेंट्र बनाता है जिसमें क्या क्या होता है दो जो है वह तो क्या है निमो टॉक्सिक होते हैं और जो रिस्पारेटरी सेंटर है वो किस चीज के रिस्पॉंसिबल है जो अपनी रिदम और रिस्पारेशन जो है उसको मैंटेन करने के लिए कौन रिस्पॉंसिबल है रिस्परिटरी सेंट्र है वो क्या है, responsible होता है नॉर्मल जो है, वो क्या है, अपनी नॉर्मल जो है, वो क्या है रिस्परिटरी सिस्टम के इंदर इंक्लूड होती है, बट किसी भी disease condition के इंदर ठीक है, ट्रोमा हो गया, फिजिकल एक्टिविटीज हो गई, उस दोरान के है जो आपका नहरो सिस्टेम है उन पे वो केंट्रोल करेगा जो वेजो माटर जो है, वेजो माटर क्या करता है, वेजो माटर को अपन क्या बोलता है, वी एम से भी बोलते हैं, यह क्या है, पोर्चन है, इसका मेडूल अबलिकेटे का, जहां पर क्या होता है, कार्डियोगेस्कुलर सेंटर और रेस्पारेटर सेंटर के हैं, दोनों के दोनों, ब्लड प्रेसर और जो होमेस्टेशिस प्रोसेस है, वो दोनों के दोनों की कम्प्लीट होती है, जए तनी होगी, प्रेटियोगेस्टेशिस प्रोसेस होगें, ब्लड का प्लो गया, प्लेड का प्रेसर हो गया, कफें हो गई, स्नीजिंग हो गई है सारी की सारी क्या है जो अपनी रिफ्लेक्स एंटर है वो केंट्रोल करता है इन पर नेक्स्ट अपने डेकलेशन ट्रोसिंग अपड़ पिरामिड्स इसके इंदर के वत इन दा मेडूला मोटर नर्व है इन दा मेडूला मोटर नर्व है जो मेडूला मोटर नर्व हो क्या है डिसेंडिंग फ्रोम दा मोटर एरिया इन दा सेरीब्रम टू दा स्पैरल कोड कहां से कहां तक है क्रोस करती है एक साइड से दूसरी साइड को क्या करती है क्रोस करती हैँ इसका मिंश क्या है इस Cerebram, controls the right half of the body and vice Nishra, these tract are the main pathway for impulse to skeletal muscles, these tract are the main pathway, this is the main pathway for impulse to skeletal muscles, this is the main pathway from the impulse to जो अपनी वोलेंटरी मसल्स होती है उनका तो इसमें क्या होता है तो मेडूला मोटर नर्व डिसेंडिंग फ्रोंदा मोटर एरिया इन दा से रिप्रम कहां से कहां तक है मोटर एरिया उप्रियू से लेके इस्पैनल कोड इन दा परेमिडल ट्रेट तक क्रोस्ट वन साइड अधर एक साइड से दूसरे साइड को क्या है प्रोस करती है दिस मेंस देट दा लेट हमिस्पैर ओप द शेरीब्रम केंट्रोल दा राइट आप अप द बोडियू से लिए वह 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 कैंट्रोल करता है दीजटेक्ट आर्दा मैन पाथवेपॉर इंपल्स के लिए इंपल् बोग्ष़ से लिए गवह वह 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 व। मैन इंपल्स क key one झाल झाल 6 2 6 6 Next is sensory Sum of the sensory nerve ascending to the Cerebrum from the Spinal Cord Cross from one side to other in the Medula Obligata राइगा कुछ क्या है sensori nerve क्या होती है जंडिंग होती है कहां से कहां तक होती है to cerebrum from the spinal cord cross from one side to other in the medical obligator क्या करती है एक साथ से दूसरी साथ को other at lower level in the spinal cord बाई, दो केँदेए की उंप भी कर्यां राग्ट नेक्स्ट है काडिवस्कुल सेंटर काडिवस्कुल सेंटर केंट्रोल दा रेट एंद फोर्स ओप दा काडिक कॉंट्रेक्शन क्या होता है काडिवस्कुल सेंटर के अंदर कांट्रोल दा रेट एंद फोर्स ओप दा काडिक कॉंट्रेक्शन जो काडिक कॉंट्रेक्शन उसक सिंपेसिटिक स्टिमुलेशन इंप्रीजिज द रेट एंड फोर्स ऑन बाऍ पेड़िक besides डहा है जो सिंपेतिक सिंपेटिक क्या करेगा जब भी सिंपेदरिक क्या करेगा इन lowest सिंपेडलेशन होगा appelle हिंकरी नहीं एपनी हार्ट स्टॉम्लेशन पर ही स्टॉम्लेशन होगा उस टाम मेक्व इंक्रीज होगी अपनी जो हरट रेट है झांग्रहरई वैक्टर्च्ष्थच क्या है उस च्मिलेशन हो क्था इनका ही कि accident to झाल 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 बस आफिशन नेक्सट अपना है टी सेंटर जो है इस प्रेयं जो है लेट har novamente आर टीस विंप्राइकन फिरी हर्य दू में अच्छलिश प्रेश्न बस्यद्च और श dit Crash इंट्रकॉस्टल नर्भ, कहां क्या होता है? इसमें कहां से कहांती है? इंपल्स पजोब कर दोवीस, क्या होगा? का नर्थ नर्थ इंट्रकॉस्टल मससलेजित से there by the The respiratory center is stimulated by excess carbon dioxide and the lesser extent by the deficiency of oxygen in the blood supply and by impulse from the chemoreceptor in the cardio-carotid bodies. The respiratory center is stimulated by excess carbon dioxide and to a lesser extent by the deficiency of oxygen in the blood supply and nerve impulse from the chemoreceptor in the cardio-carotid body. . . . . . . . . झाल झाल प्लाइक वार। नेक्स्ट है वेजिवच्ट में वेजिवच्ट में क्या है वेजिवच्ट में इंदर डायमेटर उसके इंदर इंदर आर्टी जो चोटी चोटी आर्टी है और जो अपने ब्रेकडाउन होती है उन्हें जो आर्टी बनते हैं उन पर विच है वेलार्ज पॉर्शन ऑप देश्मुथ मुशल फैबर इन देर वोल इनका क्या है बहुत बड़ा पार्ट होता है वेज़ोंगे इंपल्स ओं फ्रॉत ब्लाडवे कंदर जाते हैं स्टूमलेशन में कोज और कॉंट्रेशन और डायर्टेशन ब्लेड वेस्ल्स की साइट पर कि कि हुआ है लेक्स रिफ्लेक्स हंटर के इंदर की अपने स्टमक और रिस्परेटरी ट्रेक्ट जो है यह निकी डैजेस्टी ट्रेक्ट और जो रिस्परेटरी ट्रेक्ट है उसके अंदर अगर कोई भी फूट पार्टिकल या कुछ भी अपना क्या है रह गया और वह क्या कर रहा है इरिटेट कर रहा है बार बार क्या कर रहा है जो अपनी ट्रेक्टर उसको इरिटेट कर रहा है तो उस कंडिशन में क्या होगा वह बैक फ्लो होगा ठीक है जिसको जाएगी स्नीजिंग की शिकायत होगी यह किसमें आता है रिफ्लेक्ट चेंटर में नेक्स्ट अपना है रेटिगुलर फॉर्मेशन रेटिगुलर फॉर्मेशन में क्या होता है जाएग रेटिगुलर फॉर्मेशन इजग क्समें श्रांने अर्एंज लीषक्ट इन कोो भेल कोरी उंर्फ उप्रीविटर फॉर्म क्या है विख गार। इंड इंद अंवरे श्रुल्विटर श्रेंगल दीग्टवर फ्ल Dusson में sympathetic link with other part of the brain and is therefore constantly receiving information being transmitted in the ascending and descending track next function the reticular formation is involved in coordination of the skeletal muscles activity first care coordination of the skeletal muscles activity associated with voluntary motor movement and the maintenance of the balance guess ka first function second care coordination of activity control by the autonomic nervous system second में क्या है जो कोर्डिनेशन मनाना है किसके साथ है autonomic nervous system के साथ इसको क्या है कोडिनेशन मनाना है next is selective awareness that function through the reticular activating system जो आरे सिस्टम जो है reticular activating system है उसके क्या है awareness learning which selectively block or pass sensory information to the cerebral cortex क्या करता है sense sensory information है वो क्या है पास करता है कहां से cerebral cortex से जांपल के है the slides around met by a sick child moving in the bed may arouse his mother but the noise of a regularly passing train may be suppressed the next lecture अपना होगा वो किस पर है cerebral cortex thanks to all